नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आईटीआई टेक एजुकेशन में। दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और बेल आइकन यानी घंटे वाली बटन ज़रूर दबाइएगा दोस्तों, जिससे कि आप हमारे वीडियो नोटिफिकेशन के ज़रिए आप पाते रहें और आप उनसे जानकारी प्राप्त करते रहें। बहुत ही महत्वपूर्ण विषय पर चर्चा करने वाले हैं, जिसके बारे में हर एक आईटीआई होल्डर सोचता रहता है और जानने की कोशिश करता रहता है। आखिर हम बात करने वाले हैं आईटीआई ट्रेड अप्रेंटिसशिप के बारे में। अक्सर यह देखा गया है कि आईटीआई पूरी करने के बाद, आईटीआई कंप्लीट करने के बाद आईटीआई स्टूडेंट को अप्रेंटिसशिप करने में काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। होता यह है कि आईटीआई करने के बाद उनको मालूम ही नहीं हो पाता है कि हमें अप्रेंटिसशिप कहाँ पे लगेगी और कैसे लगेगी, अप्रेंटिसशिप पा सकते हैं। तो दोस्तों, बहुत ही महत्वपूर्ण विषय है। जैसा कि हमने दोस्तों आपको पिछले वीडियो में बताया था कि अगर आप आईटीआई कंप्लीट कर चुके हैं और सरकारी क्षेत्र में अगर आप आईटीआई अप्रेंटिसशिप पाना चाहते हैं, ट्रेड अप्रेंटिसशिप करना चाहते हैं, तो आपको सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है समाचार पत्रों के माध्यम से, रोजगार समाचार पत्रों के माध्यम से आपको लगातार अप टू डेट रहना पड़ेगा। अगर आप रोजगार समाचार पत्रों पे अप टू डेट नहीं रह पाते हैं तब आपको इंटरनेट पे सबसे ज़्यादा एक्टिव रहना पड़ेगा। आपको लगातार ITI job, ITI apprenticeship search करता करना पड़ेगा, जिससे कि आप आईटीआई अप्रेंटिसशिप के बारे में जानकारी पा सके। होता है अक्सर यह है कि जितनी भी गवर्नमेंट संस्थाएँ होती हैं, गवर्नमेंट इंडस्ट्रियल इंडस्ट्रियल इंस्टीट्यूट होते हैं या फिर इंडस्ट्रियल क्षेत्र होते हैं, जो अप्रेंटिसशिप के लिए आवेदन करते हैं तो वो विज्ञप्ति के माध्यम से समाचार पत्रों में उसका प्रकाशन लग कंटिन्यूसली किया करते हैं। अगर वो समाचार, रोजगार समाचार पत्रों में नहीं भी कर पा रहे हैं तो वो इंटरनेट पे आपको जानकारी लग सकती है। तो आपको सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण यही राय है कि आप लगातार इंटरनेट के माध्यम से जुड़े रहिए, जिससे कि आप अप्रेंटिसशिप के बारे में जानकारी पाते रहें। तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे कुछ ऐसे ही अप्रेंटिसशिप के बारे में। हाँ जी दोस्तों, हम बात करने वाले हैं आईटीआई अप्रेंटिसशिप इस समय निकली हुई हैं इसरो में। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो, जो कि भारत सरकार अंतरिक्ष विज्ञान का एक डिपार्टमेंट है, अंतरिक्ष विज्ञान का है विभाग है, जिसमें आपको महेंद्रगिरी में आपको अप्रेंटिसशिप के लिए, जो कि आईटीआई अप्रेंटिसशिप के लिए आवेदन मांगे गए हैं। अगर आप इसरो में अप्रेंटिसशिप करना चाहते हैं तो आपके लिए बहुत ही सुनहरा मौका है, सुनहरा अवसर है, आप अप्रेंटिसशिप कर सकते हैं। अगले इस अब बता दे रहे हैं दोस्तों, इसमें हम जो विज्ञा आपको ट्रेड जो निकाली गई हैं उनकी पोजीशन, उनकी संख्याएँ हैं वो आपको दिखाई पड़ जाएंगी। चाहे trade fitter, welder, electrician, turner, machinist, draftsman mechanic और कारपेंटर और इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक, केमिकल प्लांट और कोपा।
तो दोस्तों, अगर आप इन आई ट्रेड से आईटीआई कर रखे हैं तो अगर आप अप्रेंटिसशिप करना चाहते हैं तो आपके लिए बहुत ही सुनहरा मौका है, सुनहरा अवसर है, आप अप्रेंटिसशिप कर सकते हैं। जहाँ तक बात कर लें इसकी स्टाइपेंड की, तो स्टाइपेंड की जहाँ तक बात करें तो स्टाइपेंड बहुत सारी ट्रेडों का आपका सात हज़ार दो सौ रुपया प्रति मंथ के हिसाब से स्टाइपेंड आपको मिलेगा, सिवाय कोपा। कोपा को अगर छोड़ दिया जाए, कोपा में आपको छः हज़ार चार सौ का स्टाइपेंड मिलेगा, जो कि आपका मंथली होगा। अब बात कर ले रहे हैं दोस्तों इसकी क्वालिफिकेशन योग्यता की। तो क्वालिफिकेशन योग्यता की बात करें तो उसको आप में आपको मेट्रिकुलेशन पास होना, हाई स्कूल पास होना बहुत ही ज़रूरी है। और उसके साथ में आपको आईटीआई किसी भी जिस ट्रेड से आप अप्रेंटिसशिप करना चाहते हैं उस ट्रेड से आपका एनटीसी सर्टिफिकेट आपके पास होना बहुत ही ज़रूरी है। एनटीसी मतलब नेशनल ट्रेड सर्टिफिकेट तो आपके पास होना ज़रूरी है। जिस ट्रेड से अगर आप फिटर ट्रेड से आप अप्रेंटिसशिप करना चाहते हैं तो आपके पास फिटर ट्रेड का एनटीसी सर्टिफिकेट होना चाहिए। अगर आप आरएसी से करना चाहते हैं तो आरएसी का आईटीआई सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए, तभी कर सकते हैं। दोस्तों, आप बात कर लेना इसके एज लिमिट के बारे में। बहुत ही कम ही संस्थानों में देखा गया है कि जो अप्रेंटिसशिप की एज होती है बहुत कम ही रखी जाती है, लेकिन हम जब बात महेंद्रगिरी इसरो की बात करते हैं तो उसमें एज लिमिट पैंतीस साल, पैंतीस वर्ष की आपको रखी गई है। आपको तेरह दस दो हज़ार अठारह को आपकी उम्र जो है वो तेईस पैंतीस वर्ष की होनी चाहिए। अगर आपकी इस सीमा के अंतर्गत आते हैं तो आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। दोस्तों, जहाँ तक छूट की बात करें तो भारत सरकार के नियमों के अनुसार इसमें भी एस सी एस टी को पाँच साल की छूट और ओबीसी को तीन वर्ष की छूट प्रदान की गई है। जैसा कि आप इसमें देख पा रहे हैं, तीन वर्ष की छूट ओबीसी को और पाँच वर्ष की छूट छूट एससी और एसटी को दी गई है। दोस्तों दोस्तों अब बात कर ले रहे हैं इसके आवेदन प्रक्रिया के बारे में। दोस्तों, ये जो आवेदन मांगे गए हैं इसरो में वो पूर्णतः ऑफलाइन प्रक्रिया है। अगर आप इसमें आवेदन करना चाहते हैं तो इसकी मुख्य साइट पे जा कर के एक फॉर्म इसमें आपको डाउनलोड करना पड़ेगा। उस फॉर्म को डाउनलोड करने के बाद उसको अच्छी तरीके से फिलअप करना होगा, भरना होगा। बहुत ही सरल फॉर्म है, कोई इसमें दिक्कत नहीं है, बिल्कुल स्पष्ट शब्दों में दिया गया है। आप उसको अच्छी तरीके से फिलअप करिएगा। फिलअप करने के बाद में जो आपको उसमें एड्रेस दिया हुआ होगा, या फिर अगर आपके पास एड्रेस नहीं है तो जो हमने फर्स्ट पहले पेज में हमने आपको बताया था उसी एड्रेस पे आप उसको भर के भेज भी सकते हैं। और इसमें जो चयन प्रक्रिया होगी वो आपका मेरिट बनाई जाएगी, मेरिट के हिसाब से आपकी चयन प्रक्रिया होगी। उसके बाद आपका इंटरव्यू होगा। जहाँ तक बात इंटरव्यू का करें तो इंटरव्यू आपका तेरह दस दो हज़ार अठारह शनिवार के दिन आपका इंटरव्यू रखा जाएगा। अगर आप मेरिट प्रक्रिया के अंतर्गत आ गए हैं तो आपका इंटरव्यू रखा जाएगा। हाँ, तो दोस्तों अगर आप इसमें इंटरेस्टेड हैं तो आप डाल सकते हैं। अधिक जानकारी के लिए I P R C dot G O V dot in का करियर पेज पे जा कर के आप इस पर पूरी जानकारी ले सकते हैं। संबंधित पेज पे आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी, आपको पूरी शंकाओं का समाधान हो जाएगा। तो दोस्तों ये था इसरो का अप्रेंटिसशिप के बारे में, क्योंकि बहुत ही महत्वपूर्ण इसरो एक ऐसा संस्थान है जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण अपने में रखता है, अपने आप में ही काफ़ी प्रसिद्धि प्राप्त कर चुका है, प्रसिद्धि प्राप्त है। तो अगर आप इसमें अप्रेंटिसशिप करेंगे तो आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा दोस्तों। दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट के माध्यम से ज़रूर पहुंचाइएगा। और अगर आप किसी भी अन्य सब्जेक्ट पर वीडियो बनाने के लिए प्रेरित करना चाहते हैं तो उसको भी आप लिख के दीजिएगा, मैं पूरी कोशिश करूंगा कि उस पर भी आपके लिए वीडियो बनाऊं। तो दोस्तों प्लीज़ लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा, और अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा और घंटे वाली बटन दबा दीजिएगा दोस्तों। दोस्तों नमस्कार, अगले वीडियो में फिर से मिलते हैं।